अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे हैं 10th class physics का chapter 16 और आज का हमारा टॉपिक है 16.10 nor operations. Students, nor operations को जब हम not gate में एग्जीक्यूट कराते हैं, ऐसे ऑपरेशंस जो not nor gets के थ्रू एग्जीक्यूट्स होते हैं, ऐसे ऑपरेशंस नॉर ऑपरेशंस कहलाते हैं। अच्छा, first of all question raise के नॉर ऑपरेशंस होता क्या है। यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है एन, यहाँ पे देखें फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप ओ आर से देखें, ये से आपकी एफिलिएशन हो, होगी O R. O R means OR gate, OR gate. इसके स्टार्ट में मैंने क्या लगा दिया, एन मीन्स के not, N for not, O, O R for OR. तो यहाँ पे आपके पास दो गेट्स की कपलिंग हुई है। दो गेट्स को जब आपने कपल किया है, आर गेट को not gate के साथ जब आप कपल करते हैं तो उसे जो थर्ड गेट बनता है, this is known as NOR gate. Clear? So आइए इसकी सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन देखते हैं nor gate की सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन। इससे पहले स्टूडेंट्स आप लोगों ने पढ़ा था NAND, N for not, A N D for and, means के N plus and plus and, and two gates के सिंबॉलिक, इन टू गेट्स के कॉम्बिनेशन से, in not plus and gate को कपल करने से क्या बनाया था हमने, नैंड गेट बनाया था। यहाँ पे हम OR gate plus not gate को कपल करने से क्या बनाएंगे, nor gate बनाएंगे और उसमें नॉर ऑपरेशंस को एग्जीक्यूट करवाएंगे। स्टूडेंट्स देखा जा सकता है कि यहाँ पे हमारे पास ए और बी दो इनपुट्स के साथ एक आर गेट लगा हुआ है, ठीक है, और इस दो आर, इन दो इनपुट्स की जो आउटपुट है वो हमारे पास ए प्लस बी की फॉर्म में है, ठीक है। अगर आप आर गेट की फार्मूलेशन चेक करें तो वो होती है ए प्लस बी। अब ए प्लस बी यानी यहाँ पे आने वाली जो आउटपुट है, एक्स आउटपुट है, लेट सपोज, उस एक्स आउटपुट के आगे हमने एक not inverter लगाया हुआ है, not gate inverter लगाया हुआ है, ठीक है। Not gate inverter क्या करेगा, आर गेट से आने वाली हर आउटपुट को रिवर्स कर देगा, उसको इन्वर्ट कर देगा, ठीक है। ये इस ए प्लस बी को, ये इस ए प्लस बी का जो रिजल्ट आएगा, जो आउटपुट आएगी, उसको वो क्या कर देगा, इन्वर्ट कर देगा। यहाँ हमने बार डाला हुआ है और लास्ट टाइम मैंने भी आपको समझाया था कि जब भी किसी भी लॉजिक वेरिएबल के ऊपर अगर बार डली हो तो वो not gate की रिप्रेजेंटेशन करती है, ठीक है। Not gate को हम डायग्राम के अंदर, ठीक है, डायग्राम के अंदर एक स्मॉल सर्कल से रिप्रेजेंट करते हैं, ये फर्स्ट रिप्रेजेंटेशन है उसकी। और not gate को हम लॉजिक वेरिएबल को के ऊपर अगर हम एक बार डाल दें, ठीक है, अब ये एक लॉजिक वेरिएबल है, मैंने इसके ऊपर बार डाल दी है, ये भी not gate की लॉजिक वेरिएबल के लिए ये not gate की रिप्रेजेंटेशन है। और डायग्राम के अंदर अगर एक छोटा सा सर्कल, स्मॉल सर्कल ड्रा कर दें तो ये डायग्राम की not gate की रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है। सो, इसी तरीके से यहाँ पे जो not gate है वो आर गेट से हर आने वाले आउटपुट को क्या कर देगा, रिवर्स कर देगा, उसको इन्वर्ट कर देगा। यानी यहाँ पे अगर वन है तो ये डिस्प्ले कर देगा ज़ीरो, यहाँ पे अगर ए प्लस बी का आउटपुट आया है ज़ीरो तो ये डिस्प्ले कर देगा वन, ठीक है। Because not gate क्या करता है, बाइनरी को, लॉजिक बाइनरी को रिवर्स करता है, उसके आउटपुट को रिवर्स करता है। Plus not gate high voltage के ऊपर को लो वोल्टेज में इन्वर्ट करता है और लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज में इन्वर्ट करता है। This is the functionality of not gate. तो चूंकि हमने आर गेट के आगे not gate लगाया हुआ है, आर गेट और not gate के कपल करने से nor gate बनाया हुआ है, तो ये आर गेट की हर आने वाली आर ऑपरेशंस की हर आने वाले आउटपुट को क्या करेगा, इन्वर्ट करेगा, रिवर्स करेगा, ठीक है, like that. Okay students, figure B में देखिए, फिगर बी में आप देखिए आपको नजर आ रहा होगा आर गेट, ठीक है, और आर गेट के आगे मैंने एक स्मॉल सर्कल ड्रॉ किया हुआ है। स्मॉल सर्कल जो है क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि यानी यहाँ पे जो ए और बी का रिजल्ट एक्स आएगा, ठीक है, यानी जो ए प्लस बी आएगा, ठीक है, यहाँ पे आने के बाद सर्कल ये बता रहा है कि वो स, ये सर्कल उसका कंप्लीमेंट ले लेगा, ठीक है। ये सर्कल नॉट ऑपरेशंस को एग्जीक्यूट कर रहा है, हर आने वाली आउटपुट को रिवर्स कर देगा, ठीक है। यानी अगर ए प्लस बी में से आउटपुट आ रही थी वन तो यहाँ पे जीरो कर देगा, जीरो आ रही थी तो वन कर देगा। और दूसरा मतलब इस सर्कल का ये है कि ये आउटपुट वोल्टेज जो अगर हाई होगी जैसा कि वन तो उसको रिवर्स करके जीरो कर देगा, और अगर आउटपुट वोल्टेज जो है वो लो होगी तो आउटपुट वोल्टेज ये क्या कर देगा, हाई कर देगा। चूंकि स्टूडेंट्स आपने रीड किया है कि हम ए और बी जो इनपुट्स है और यहाँ पे जो एक्स आउटपुट आ रहा है, तो कॉम्बिनेशन ऑफ इनपुट्स और आउटपुट का जब एक टेबल डिस्प्ले करते हैं उसको कहा जाता है truth table.
Combination of inputs and X output के बिना पे जो टेबल ड्रा किया जाता है उसको truth table कहा जाता है। और हम जब इस NOR gate की अगर हम सर्किट रिप्रेजेंटेशन करेंगे तो उसमें ए और बी जो है हम डिजिटल सर्किटिंग में एज अ स्विचिंग लेंगे, यानी ए और बी कोई भी दो स्विचेस हैं, ठीक है, और एक्स जो है वो इसके आउटपुट है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास ये दो इनपुट्स हैं, ठीक है। हमारे पास जो ए और बी, ये जो दो आपके पास आउटपुट नज़र आ रही हैं, ठीक है, सिंपली यहाँ पे क्या होगा, ए और बी ज़ीरो ज़ीरो, यानी आपने अगर यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो दे दिया है, ज़ीरो ज़ीरो देने के बाद यहाँ पे आउटपुट पे क्या आ जाएगा, ज़ीरो। अब इसके आगे स्टूडेंट्स हमने क्या लगाया हुआ है, हमने ए प्लस बी पे जो आउटपुट आ रही है यहाँ पे, इसके आगे हमने एक not gate लगाया हुआ है। Not gate क्या करता है, not gate zero logic zero को क्या करता है, वो रिवर्स करके वन कर देता है, यानी वो इस x is equal to A plus B का क्या ले लेगा, कंप्लीमेंट। और कंप्लीमेंट का क्या फंक्शन है, कंप्लीमेंट हर लॉजिक बाइनरी वो ज़ीरो हो तो उसको वन कर देता है, अगर वन हो तो उसको ज़ीरो कर देता है। तो यहाँ पे आपके पास ज़ीरो प्लस वन, वन आ गया, ये not gate उसके आगे लगा हुआ है, ठीक है। Not gate इस आर गेट की आने वाले आउटपुट को रिवर्स करके क्या डिस्प्ले कर देगा, ज़ीरो। इसी तरीके से वन प्लस ज़ीरो आउटपुट पे वन आया, ये आर गेट की आने वाले आउटपुट का फिर कंप्लीमेंट लेगा और क्या डिस्प्ले कर देगा, ज़ीरो। इसी तरीके से वन प्लस वन और आउटपुट पे क्या आएगा, वन आएगा। सो इस आने वाले आउटपुट का भी इन्वर्ट कर देगा, रिवर्स कर देगा, एंड then हमारे पास आउटपुट पे क्या डिस्प्ले कर देगा, ज़ीरो। तो स्टूडेंट्स दो बातें not gate के लिए, not gate लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज में कन्वर्ट करता है, यानी इन्वर्ट कर देता है। जैसा कि आप डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स को देखें तो वो दो तरह के वोल्टेज पे ऑपरेट होती है, high voltage for one, low voltage for zero, zero one, zero for low voltage, one for high voltage. तो यहाँ पे लो वोल्टेज है उसको इन्वर्ट करके हाई वोल्टेज में ले आएगा। हाई वोल्टेज अगर आप not gate पे अप्लाई करेंगे तो वो उसको इन्वर्ट करके ज़ीरो पे कर देगा। Again high voltage to zero, high voltage to zero. So यहाँ पे एक्स, अ, जो आपके पास आर गेट की आउटपुट्स जितनी भी आने वाली है, तमाम लॉजिक बाइनरी जो है कि अगर हाई वोल्टेज होगी तो तमाम को वो ज़ीरो कर देगा, और जितनी आपके पास लो वोल्टेज होगी जैसा कि ये है उसको कर देगा वन। सो ये है आपके पास truth table NOR gate का, NOR gate.
यहाँ पे मैंने OR gate का truth table इसलिए लिया ताकि आपको मैं क्लियरली समझा सकूं कि ये इस A प्लस बी का, ठीक है, जो A प्लस बी है इसका जो आउटपुट आ रहा है, यानी OR gate का जो आउटपुट आ रहा है, कैसे वो एक एक बाइनरी का NOR gate में इन्वर्ट करता है, कैसे उसको रिवर्स करता है उसकी आउटपुट को। So this is the coupling diagram of OR gate and NOR gate. So आपके पास अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा what is NOR gate, तो आप आंसर दे सकते हैं बाय द कॉम्बिनेशन ऑफ, निशानी रख ले, NOR, N for not, O for O, R for OR, ठीक है। आपके पास तो आप ये कह सकते हैं कि ऐसा गेट जो OR gate और not gate दोनों के कपल करने से या कॉम्बिनेशन से बनाया जाए, ऐसा ऑपरेशन nor operation कहलाता है, ठीक है। और यहाँ पे जो आपको बबल नज़र आ रहा है उसकी फंक्शनैलिटी भी यही है कि वो OR gate से आने वाली तमाम आउटपुट्स का क्या करता है, रिवर्स कर देता है, इन्वर्ट कर देता है। और ये जो स्मॉल सर्कल है और इसके अलावा जो बाइनरी वेरिएबल पे बार डलती है, दोनों ही not gate को रिप्रेजेंट करते हैं। तो नॉर और नैंड में फ़र्क सिर्फ इतना है, नैंड जो है by coupling of AND gate and NOT gate बनाया जाता है, और इसी तरीके से नॉर जो है by coupling of OR gate and NOT gate बनाया जाता है। इसके फार्मूलेशन से भी आप ये रिजल्ट निकाल सकते हैं। OR gate की फार्मूलेशन में ए प्लस बी होता है, तो ए प्लस बी कीजिए zero plus zero zero, zero plus one one और one plus zero one up to so on. आप इस तरीके से भी इसका रिजल्ट जो है वो निकाल सकते हैं। सो बाइनरी जो है वो भी अगर अगेन आपको लेट सपोज भूल जाए तो इससे पहले गेट्स में भी मैंने समझाया था, आपने टू की पावर ज़ीरो से लेके up to so on binary लिखनी होती है। टू की पावर वन, आपके पास टू की पावर ज़ीरो इक्वल टू वन होता है। इसका मतलब ये है कि आपने ज़ीरो और वन को, वन का मतलब, इस वन का मतलब क्या है, यानी टू की पावर से जो आंसर आता है वो ये बताता है कि आपने ज़ीरो को कितनी दफ़ा लिखना है, वन को कितनी दफ़ा लिखना है। तो वन ये बता रहा है कि ज़ीरो को भी एक दफ़ा लिखना है, वन को भी एक दफ़ा लिखना है, ज़ीरो को एक दफ़ा, वन को एक दफ़ा। टू की पावर वन बता रहा है कि इज इक्वल टू टू, ये बता रहा है कि ज़ीरो को भी दो दफ़ा लिखना है, वन को भी दो दफ़ा लिखना है। सो पेपर में अगर क्वेश्चंस आ जाए और आपसे बाइनरी भूल जाए तो आप बाइनरी टू की पावर्स में भी लिख सकते हैं और truth table ऐसा बनाया जा सकता है। और प्लस अगर आपको इसकी आउटपुट भूल जाए OR gate की, तो आप इसके फॉर्मुलेशन से जो है वो इसका जो आंसर है वो निकाल सकते हैं ए प्लस बी से। और फिर OR gate के आगे जस्ट not gate लगाया हुआ है, तो इतनी सी बात याद रखें कि हर आने वाली OR gate की जो हर आने वाली आउटपुट है उसका आप कंप्लीमेंट ले लें तो आपके पास एक NOR gate बन जाएगा। थर्ड गेट जो बनेगा वो NOR gate होगा। So this is the physical science explanation of NOR operations. Hopefully you understand. In case of any questions, put it in comment box. The answer will be in front of you within a few hours.
Enjoy physics because physics is easy. Thank you.